जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथि त्रिशला के साथ। मैंने बहुत सारी बातें करी हैं और बहुत सारे उपाय दिए हैं सिर्फ एक ही टॉपिक पे, और वो है पति पत्नी। बार बार हर एंगल से एक ही चीज़ समझाने की कोशिश करती हूँ। पति और पत्नी एक ऐसा रिश्ता जो दुनिया में सबसे परे है। बचपन से हम एक दूसरे के साथ नहीं रहते, एक दूसरे को देख देख कर हम बड़े नहीं होते, फिर भी अचानक से कोई हमारी ज़िंदगी में आ जाता है, एकदम से कोई हमारे लिए हमसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। किसी की बातें, किसी की दिनचर्या, किसी का अच्छा, किसी का बुरा हमारे ही जीवन का एक अंग हो जाता है। बहुत सी औरतों को तो मैंने देखा है कि हम चाय इसलिए नहीं पीते क्योंकि मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं, मुझे बहुत पसंद थी पर शादी के बाद छोड़ दी। मुझे ये रंग बहुत पसंद था, मेरी वाइफ को पसंद नहीं था इसलिए मैंने पहनना छोड़ दिया। मैं बहुत चाहता था कि मैं हमेशा दाढ़ी रखूं, मेरी वाइफ को अच्छा नहीं लगता था, मैंने छोड़ दिया। मुझे काम करना पसंद था पर मेरे पति चाहते थे मैं घर संभालूं, मैंने छोड़ दिया। कोई इतना ज़्यादा आपकी ज़िंदगी में आपसे बढ़कर हो जाता है कि उसकी खुशी के लिए, उसके लिए आप कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। फिर ऐसा क्या होता है, फिर ऐसा क्यों होता है इस रिश्ते में जो ये रिश्ता डाइवोर्स की कगार पर जाकर खड़ा हो जाता है? मेरे हिसाब से तो इस रिश्ते के लिए एक बहुत बड़ी गाली है ये शब्द डाइवोर्स। बहुत अच्छा था जब औरतें घूंघट में रहती थीं। आप कहेंगे बहुत दकियानूसी बात कर रही हूँ, लेकिन बात दिल से कर रही हूँ। बहुत अच्छा था जब औरतें घूंघट में रहती थीं, आदमी मर्यादा में रहता था, तो कम से कम लड़के झगड़ के जैसे भी था इस रिश्ते को बनाने की कोशिश तो करता था। आजकल तो ज़रा सी बात बिगड़ती है और घर की दहलीज कब लांघ कर हम कोर्ट की दहलीज पर जाकर खड़े हो जाते हैं। जो रिश्ता एक कमरे के अंदर हम बहुत प्यार से, सम्मान से, बहुत दिल से जी रहे होते हैं, अचानक हज़ारों लोगों के सामने एक दूसरे पर उंगली उठाने पर खड़ा हो जाता है। बुरा लगता है, दिल से बहुत घात होता है, अंदर से कहीं बहुत कुछ टूटन होती है, क्योंकि ये रिश्ता नहीं टूटता। इस रिश्ते के साथ ना जाने कितने अरमान टूट जाते हैं, विश्वास टूट जाता है, अपनापन टूट जाता है, प्यार टूट जाता है, समर्पण टूट जाता है।
I know life will go on, चलेगी, कल को फिर शादी हो जाएगी, कल को फिर कोई ज़िंदगी में आ जाएगा, पर एक कमी तो हमेशा के लिए बन जाएगी, एक खालीपन, एक रूखापन ज़िंदगी आपको हंड्रेड परसेंट दे जाएगी। मैं नहीं चाहती कि किसी रिश्ते में ये मुकाम आए और कोई रिश्ता इतनी बुरी पोजीशन पर आए, इसीलिए आपकी ये सारथी आपके समक्ष है। वैसे तो मैं एक astrologer हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, हाथ देखती हूँ, चेहरा पढ़ती हूँ और आवाज़ भी पढ़ लेती हूँ, पर मैं अपने नाम के आगे लगाती हूँ सारथी, इसलिए मैं आपकी सारथी भी हूँ। एक वो सारथी जो आपके जीवन के सही और गलत हर तरह के मोड़ पर, हर तरह की राह पर आपके साथ होना चाहती है, आपको पथ पथ पर यह बताना चाहती है कि क्या सही है और क्या गलत। बस यही छोटी-छोटी बातें लेके, यही छोटे-छोटे टिप्स लेकर मैं आपके सामने आ जाती हूँ ताकि आपका जीवन और उत्तीर्ण और अच्छा बना सकूँ। चलिए, मेरा आज का टॉपिक है, अगर आपका रिश्ता डाइवोर्स पर आ गया है तो आप उसको रोकने के लिए क्या कर लें। जहाँ पर रिश्तों में इतनी खटास आ गई है, वहाँ मेरे हिसाब से सबसे पहला काम जो करना चाहिए वो आपको बैठकर आपस में एक दूसरे से बात करनी चाहिए। उस रिश्ते को बनाने के लिए अपनी तरफ से प्रयास करने चाहिए। रिश्ता ना टूटे इस चीज़ पर अपने आप को पहले खड़ा करना चाहिए। पर ठीक है, आप इन सब चीज़ों से निकल ही गए होंगे तभी आप वहाँ तक पहुँचे होंगे। अगर आप वहाँ तक पहुँच गए हैं तो क्या करना चाहिए वो मैं आपको बता रही हूँ। आपको शनिवार वाले दिन पीपल की लकड़ी लेनी है। उस लकड़ी को आपको एक काले कपड़े में बांध लेना है। हस्बैंड और वाइफ दोनों की एक एक फ़ोटो लेनी है, उसके पीछे शहद लगा देना है और दोनों फोटोओं को आपस में चिपका देना है। उसके बाद में पीपल की लकड़ी जो आपने काले कपड़े में बांधी थी वो और ये दोनों फोटो हैं एक साथ में आपको सप्तधान यानी कि सात तरह के अनाज के अंदर दबा के रख देनी है। जो डिब्बा आप यूज़ करेंगे इस चीज़ के लिए, हो सके तो वो लोहे का रखिएगा। और इसको आपको अपने घर के किसी ऐसी जगह पर रख देना है जहाँ पर सूरज की रोशनी बिल्कुल भी ना आए। आप ऐसा करके देखिए, मैं आशीर्वाद मांगूंगी ठाकुर जी से कि आप अगर चाहते हैं कि आपका रिश्ता बच जाए तो हंड्रेड परसेंट ये उपाय आपके रिश्ते को बचाने का काम ज़रूर करेगा। दूसरा महा उपाय, अगर आपका रिश्ता बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव कंडीशन पे आ गया और आप नहीं चाहते कि ये रिश्ता टूटे, बहुत सारे लोग वशीकरण की बातें करते हैं, बहुत सारे लोग ये चाहते हैं कि कुछ मन बदल जाए, कुछ ऐसा हो जाए, कोई मिरेकल हो जाए, तो मैं आपको ये मिरेकल वाला ही उपाय दे रही हूँ। क्या करना है आपको, हनुमान जी के ऊपर से चढ़ा हुआ सिंदूर ले आना है मंगलवार वाले दिन। हो सके तो ये सिंदूर हनुमान जी के बाएं कंधे का हो तो बहुत अच्छा रहेगा। बाएं कंधे का सिंदूर ले आइए, एक वाइट पेपर पे स्वास्तिक बना लीजिए उसी सिंदूर से, और उसी सिंदूर से आप अपना और अपने पति का नाम लिख लीजिए। दोनों के नाम के बीच में आपको एक प्लस का निशान बनाना है और साथ ही साथ में उसके आगे लिख देना है संग। जब हम शादी के कार्ड में लिखते हैं ना, पीयूष संग प्रीति, वही वाला संग लिखकर आपको उस पेपर को चार फोल्ड कर लेना है, लाल कपड़े में बांध देना है और बांधने के बाद आपको एक दीपक जलाना है मंदिर के अंदर और उस पेपर को अपने मंदिर में रख देना है। ऐसा करने से आप दोनों के बीच में जो भी खटास आ रही है, आपके रिश्ते में जो भी परेशानी आ रही है, वो दूर होना स्वतः चालू हो जाएगी और आपका रिश्ता बच जाएगा। तीसरा महा उपाय, आपका रिश्ता अगर बहुत ज़्यादा नेगेटिव कंडीशन पे आकर खड़ा हो गया है तो आप क्या कर लें, आप अपने पति का नाम ग्यारह बार एक सफ़ेद पेपर पे लिख लें और उसके बाद आप एक लौंग ले लें, उसका चूरा बना लें, उसको कपूर के अंदर जला लें। जो थोड़ा बहुत काजल या जो काला वहाँ पर हो जाएगा उससे आप अब उस पेपर के ऊपर सात टीके लगा दें, सात डॉट्स लगा दें। उस पेपर को आप रैप करके, यानी कि उस पेपर को चार फोल्ड करके उसके ऊपर कलावा बांध के आप अपने पति के या पत्नी जिस जो जिसका मन आपके लिए उलट गया है, अपने जीवन साथी के यूज़ करे हुए कपड़े के अंदर बांधकर अपनी अलमारी में रख लीजिए। पंद्रह से इक्कीस दिन के अंदर अंदर आपको इसका इफेक्ट समझ आ जाएगा। आशा करती हूँ मेरे इन उपायों से आपका जीवन ज़रूर बदलेगा। भाव अच्छे रखिएगा, समर्पण रखिएगा तो देखिएगा आपका काम ज़रूर बनेगा। अगर आप दिल से चाहते हैं कि आपका रिश्ता ना टूटे तो ठाकुर जी आपके रिश्ते को बनाने के लिए आपको आशीर्वाद ज़रूर देंगे। इसी मनोकामना के साथ अभी चलती हूँ, फिर आऊँगी कुछ नया और कुछ अलग लेकर। मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आपको नए रोज़ ऐसे ही अच्छे एपिसोड्स मिलते रहें। आप और क्या हमसे जानना चाहते हैं, आपके और क्या सवाल जवाब हैं, आपके और क्या कमेंट्स हैं, वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मैं फिर आऊँगी कुछ अलग और कुछ नया लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। जय श्री कृष्ण।